गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पर AKS entertainment eight five one three पर। आ, सबसे पहले तो मैं आपको यह बताना चाहूँगा कि आ, मेरे जो चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम है वो कल की डेट पर कंप्लीट हो गया है। तो इस सहयोग प्यार के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जो सबसे पहले तो मेरा आठ से दस दिन पहले वन थाउज़ेंड सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हुए, उसके बाद ज़्यादा टाइम नहीं लगा, अब मेरा वॉच टाइम भी कंप्लीट हो गया। तो बस आप लोगों का प्यार है वह। और एक स्टेप बाकी है जो चैनल रिव्यू है जो मैं मैंने दे दिया है, तो मुश्किल से दो तीन दिन में मेरा चैनल शायद मोनेटाइजेशन हो सकता है और यूट्यूब पार्टनर बनकर मैं कुछ अर्न कर सकता हूँ। ठीक है, ये ये खुशखबरी आपको जल्द ही मैं दूँगा और एक अच्छी सी पार्टी भी दूँगा, ये मेरा वादा है। ठीक है, आ, तो अभी मैं शॉप गया नहीं था, मैं घर में बैठा हुआ था। मैं बोला आ, एक छोटा सा कहानी सुना दिया जाए, क्योंकि फालतू वीडियो मैं बिल्कुल नहीं बनाऊंगा जिस जो किसी भी प्रकार से गलत मैसेज पहुंचाता हो। म्यूज़िकल अगर हल्का फुल्का चल जाएगा एंजॉय के लिए, वो सब चलता रहेगा। बाकी कहानी, वीडियो, कॉमेडी, ये इस तरीके से वीडियो मैं आपके सामने पेश करूंगा। तो अभी एक छोटा सा कहानी सुना रहा हूँ, प्लीज़ सुन लीजिए। कभी कभी होता क्या है कि आपके पास किताब तो रहते हैं, उसमें बहुत सारी चीज़ें रहते हैं, लेकिन वो दिमाग में कभी बैठता नहीं। और वही चीज़ आप किसी से सुनेंगे तो उसमें से एक दो पॉइंट ऐसे रहते हैं जो कैच कर लेते हैं और बहुत अच्छी बात रहती है वो। तो मैं एक छोटा सा कहानी सुनाता हूँ आपको। मैं भी Akhnd Jyoti की किताब है, पाठ हमारे हर महीना आती है, उससे देख कर मैं आपको सुना रहा हूँ, तो प्लीज़ ध्यान से सुनिए। होता क्या है, एक बार अकबर बादशाह ने बीरबल से कहा, बीरबल तुम्हें काला कोयला सफ़ेद करके दिखाना है। बीरबल सख्ती में आ गए, लेकिन बादशाह का आदेश था, इसलिए युक्ति सोचने लगे। उन्होंने बादशाह से कहा, हुजूर कुछ दिनों के बाद हुजूर कुछ समय दिया जाए, फिर कोयला सफ़ेद करके दिखाऊंगा। ठीक, उन्होंने बादशाह से कहा। कुछ दिनों बाद बीरबल दरबार में पहुंचे। बीरबल की चतुराई देखने लोगों का जमघट लग गया। बीरबल ने काले कोयले को सबके सामने रखा और उसमें आग लगा दी। कोयला धू धू करके जलने लगा। जलकर कोयला अंगार बना और अंगार जब बुझा तो सिर्फ सफ़ेदी के अलावा कुछ भी नहीं था।
सभी समझ गए कि कोयले को सफ़ेद करने का उपाय संसार में सिवाय अग्नि संस्कार के कोई दूसरा नहीं है। कुसंस्कारी रूपी कालिख को यदि शुद्ध बनना है तो ऐसा तपस्या ही अग्नि से ही संभव है। तो ये एक छोटी सी कहानी थी अकबर और बीरबल से रिलेटेड। अगली बार मैं कुछ अच्छा सा वीडियो और लेकर आऊँगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, ठीक है। तो दोस्तों फिर मिलते हैं अगली बार कुछ नई कहानी, कॉमेडी या सॉन्ग के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद एंड टेक केयर।